कि हलो स्टूडेंट्स आज हम जो एक्जरसाइज 4.1 को कॉश्ट नवर बन करेंगे सेकंड पार्ट यहां पर है कौड्रेटरल जंप यहां पर हमें ड्राक करना है उसके लिए जो है यहां पर डेटा हमें दिया गया है यहां पर हम जो है जिसकी सबसे ज्यादा लेंगत यहां पर हम 6.5 लेंगे यहां से यह हो गया हमें 6.5 तो यहां पर इसको हम नाम रखेंगे P U और ये जो है 6.5 cm है उसके बाद कम पास हमें लेना है और यहां से हम जो है P पर लेंगे center ठीके और radius लेंगे हम 4.5 upwards और हम आरग एक ड्रा करेंगे तो यहां पर जो है यह हमें हो गया 4.5 तो यहां पर हमें लेना है तो यहां पर हम जो है एक आरग ड्रा करेंगे इसी तरीके से अब यहां पर जो है यहां पर हमने J.O पर रखना है तो यहां पर हम U पर लेंगे और J.O पर आना चाहिए तो यहां पर U J या J.O वो यहां पर हमें है 3.5 तो यहां पर यह लेंगे यह जो है यहां पर हम ने लिया यहां पर जो है यह पर दर यह जो है पहले वाली उसको हम Extend करेंगे तो यहां पर हम ऐसे इसको Rock करेंगे उसके बाइद यहां पर कट हो गई है तो इस Point को हम जो है J रखेंगे अब यहां पर जह है J-U-M M यहां पर आएगा तो यहां पर PM कितना है यह MP वो हमें जो है 5 cm है तो यहां पर 5 cm लेंगे तो यहां पर जो है 5 cm यहां पर हमने लिया तो यह और कैसे ड्राक कि उसके बाद जो है U M जो है 4 cm है तो यहां पर हम लेंगे यहां पर जो है 4 cm और इस पॉंट को हम M रखेंगे अब इनको जॉइन करेंगे यहां पर जो है जे यू को पहले जॉइन करेंगे इसी तरीके से यू एम फिर जो है एम पी लास्ट में पी एम पीजे तो यहां पर जो है इस तरीके से हमें जो है यह कोड़रेटल बना और यहां पर इनको हम लिखेंगे यहां पर जे यू जो है वो हमें 3.5 सेंटिमीटर है इसी तरीके से यहां पर जो है यू एम जो है वो हमें है 4 सेंटिमीटर यहां पर पी एम जो है वो 5 सेंटिमीटर है इसी तरीक से पी जे जो है वो 4.5 सेंटिमीटर अब यहां पर जो है सिट अपस ओफ कनस्ट्रक्शन कनस्ट्रक्शन तो यहां पर सिट अपस ओफ कनस्ट्रक्शन में लिखूंगा Tomorrow straightly video pause रहेंगा वो इसलिए ताकिए विडियो short बने तो यहां पर steps of construction यह चीक्षिन के steps of construction है यहां पर जो है किस तरीक से हमने यह question johan solve किया Data की मदद से किस तरीक से हमने यहां पर इसको construct किया इस हमने इसी तरीक से बाग चीक्षिन सम करेंगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में